नमस्कार, DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं मनीषा जोशी। आज हम मौजूद हैं कुर्ला के सर्वेश्वर मंदिर के बाहर, जहां पर आज छत्रपति संभाजी राजे के बलिदान दिवस पर उनकी याद में विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल की ओर से यहां पर मशाल यात्रा का आयोजन किया गया है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे मशाल यात्रा का आयोजन शुरू हो चुका है। जस्ट अभी ये लोग माला- मशाल यात्रा निकाल ही रहे हैं। आइए इनसे जानते हैं आज के कार्यक्रम के बारे में। अ, आज, आज का ये जो आप लोगों का मशाल का कार्यक्रम है उसके बारे में बताइए।
गए बारह सालों से छत्रपति संभाजी महाराज को 40 दिन जो यातना हुई थी, तो उनके यानी नववर्ष स्वागत यात्रा के पहले एक दिन पहले उनकी हत्या कर दी, औरंगजेब के थ्रू हत्या कर, कर दी गई थी। तो इसके स्मरणार्थ हम बलिदान यात्रा निकालते हैं। गए बारह वर्ष से हम बलिदान यात्रा निकाल रहे हैं। इसमें हम संभाजी यानी जयघोष करते हैं और इसका समापन सर्व यानी इसकी शुरुआत सर्वेश्वर मंदिर से लेके सूर संभाजी क्रीड़ा संभाजी महाराज चौक यहाँ तक होती है।
अच्छा, इस, अ, यात्रा में, अ, आप लो-, आप लोग ये यात्रा कितने सालों से निकाल रहे हैं? पिछले
बारह सालों से।
बारह सालों से निकाल रहे हैं। अच्छा, तो ये यात्रा अभी कहाँ तक आगे जाने वाली है?
सूर संभाजी महाराज चौक, हाँ, वहाँ पर वहाँ तक जाने वाली है यात्रा। वहाँ, वहाँ संपन्न हो जाएगी। वहाँ पे देर, प्रेरणा मंत्र होगा और ये, वो यात्रा वहाँ पे संपन्न हो जाएगी।
अच्छा, आप बताइए आज के कार्यक्रम के बारे में।
सबसे पहले मैं आपके माध्यम से आज छत्रपति शिवाजी महाराज जो हिंदवी स्वराज्य के संस्थापक थे, उनके जो बेटे हैं, जो हमारे युवराज है, हिंदू धर्म के, अ, महाराज है, हमारे, अ, दूसरे छत्रपति है, आज उनको मैं इस माध्यम से DRV NEWS के माध्यम से उनको आज मैं श्रद्धांजलि और अभिवादन व्यक्त करता हूँ। और, अ, विश्व हिंदू परिषद अंतर्गत बजरंग दल कुर्ला पिछले 12 सालों से इस दिवस का, इस दिवस का स्मरण करते हैं। कुर्ला के सभी जो शिव भक्त और शंभू भक्त जो है, उनके मन में, अ, क्रूर शासक जो औरंगजेब था, जो उसका मंसूबा था कि एक, अ, जो गलत प्रकार का वो, अ, आक्रामक पद्धति से जो, अ, राज्य को, अ, जो उसका जो मंसूबा था वो संभाजी महाराज को जो मान्य नहीं था। ब-, छल कपट से उन्होंने उनका अपहरण किया और 40 दिन तक उनको, अ, बहुत यातना दी। आज उनका बलिदान हुआ था। कुर्ला के सभी शिव भक्त और शंभू भक्त इस बलिदान को स्मरण कर रहे हैं पिछले 12 सालों से। DRV NEWS के माध्यम से आज ये हर मुंबई के हर स्तर पर ये कार्यक्रम आज दिखाया जाएगा और इस माध्यम से मैं मुंबई के तमाम शिव भक्तों और शंभू भक्तों को आह्वान कर रहा हूँ, आपके र-, जो न-, अ, आप जहाँ पर रहते हो ऐसे छोटे-मोटे कार्यक्रम का शंभू महाराज जी के, अ, स्मरण का जो कार्यक्रम है वो आपके एरिया में भी और आपके परिसर में भी ऐसे कार्यक्रम का आयोजन करें। ऐसे मैं इस माध्यम से आपको DRV NEWS के माध्यम से तमाम शिव शंभू भक्तों का आह्वान कर रहा हूँ। धन्यवाद।
ठीक है, आ, आज ये जो छत्रपति संभाजी महाराज है जिनकी याद में आप लोग कर रहे हैं, तो उनकी यादों में आप लोग औ-, और क्या-क्या करते हैं आयोजन?
अ, छत्रपति शिवाजी महाराज के आपको जैसे बता रहे कि, अ, इस माध्यम से हमको आपको बता रहे अ, कुर्ला में शिव प्रेमी और शंभू प्रेमी का बहुत बड़ा, अ, बड़ी संख्या है और ऐसे छोटे-मोटे कार्यक्रम का हर स्तर पर आयोजन किया है। अभी श-, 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 छत्रपति शिवाजी महाराज जी की जो जन्मदिन था, जो जयंती था, तभी छत्रपति शंभू महाराज जी का जो, अ, वीरता थी, उनके वीरता के जो प्रसंग थे, उनके ऊपर जो शंभू चरित्र का आयोजन किया गया था। और जहाँ के भा-, भारत के जो ज्येष्ठ इतिहासकार है, जिनका नाम पांडुरंग बलकावड़े, भारत के इतिहास संशोधक के बड़े, उनके, अ, अ, उनके वाणी से यहाँ पर शंभू महाराज जी के सभी कार्य का विस्तार हुआ था। मतलब उनके जो कार्य थे वो शिव, मतलब लोगों को हम बताने का प्रयास कर रहे थे, व्यक्त हुआ था।
अच्छा, मशाल यात्रा ही मतलब कि उनकी याद में, उनकी स्म-, स्मरण में मशाल यात्रा ही क्यों, कुछ और क्यों नहीं सोचा आप लोगों ने?
अ, स्मरण या बलिदान दिन का जो कार्यक्रम है हमारा दुखद कार्यक्रम है। हम आज यहाँ पर सिर्फ बलिदान दिन स्मरण जो ज्वलंत ये हमारे, अ, मशाल जो है ये हम, अ, इसका प्रतीक रख रहे हैं, क्योंकि ये बलिदान का प्रतीक रहना चाहिए। लोगों के मन में ये आग रहना चाहिए कि हमारा जो महाराज है, हमारे जो महाराज थे, उनका जो, अ, अपहरण करके क्रूर पद्धति से, छल कपट से उनका आज बलिदान, उनको मारा गया था। लोगों के मन में ये आग रहना चाहिए, इसका प्र-, प्रतीक करके हम मशाल इस माध्यम से लोगों को बता रहे हैं कि मशाल यात्रा हम इसके लिए निकाल रहे हैं क्योंकि हम, हमारे मन में वो आग अभी भी है और आने वाले हमारे जो पीढ़ी रहेगी उनके भी मन में आग हमें, अ, अ, रहना चाहिए और रहेगी।
जी, आप क्या, क्या कहना चाहते हैं?
स्वराज्य के छत्रपति संभाजी महाराज, इनका आज 333वां बलिदान दिन है और ये मशाल यात्रा के माध्यम से हम उनकी याद हमेशा आने वाली पीढ़ियों के मन में जताना चाहते हैं। और ये, ये जो मशाल यात्रा है वो हर साल में इसकी व्यापकता और बढ़ेगी और ये पूरे हिंदुस्तान में ये दिन सब जन आयोजित करेंगे, ये अपेक्षा रखते हैं।
तो सुना आपने यहाँ पर मौजूद शिव भक्त, शंभू भक्त और बजरंग द-, दल के जो आयोजक लोग थे उन्होंने क्या कुछ कहा आज के मशाल कार्यक्रम के बारे में। कैमरामैन हर्षद कामले के साथ मैं मनीषा जोशी, DRV NEWS मुंबई।